पूर्ण संख्याओं में प्रतिरूप। पूर्ण संख्याओं को विभिन्न प्रतिरूपों में प्रदर्शित किया जा सकता है। इसकी एक विधि बिंदुओं के प्रयोग द्वारा है। शून्य तथा एक को छोड़कर संख्याओं को रेखाओं, आयतों, वर्गों तथा त्रिभुजों जैसे विभिन्न प्रतिरूपों में बिंदुओं या डॉट के द्वारा प्रदर्शित किया जा सकता है। प्रत्येक पूर्ण संख्या को एक रेखा दो, तीन, चार, पाँच के रूप में प्रदर्शित किया जा सकता है। कुछ संख्याओं को आयतों जैसे चार, छह, आठ, दस आदि के रूप में प्रदर्शित किया जा सकता है। कुछ संख्याओं को वर्गों चार, नौ, सोलह, पच्चीस आदि के रूप में प्रदर्शित किया जा सकता है। ध्यान दें कि हमें अगली संख्या क्रमागत विषम संख्याओं को जोड़ने से प्राप्त होती है। ऐसी संख्याएं भी हैं जिन्हें त्रिभुजों जैसे तीन, छह, दस, पंद्रह आदि के रूप में व्यक्त किया जा सकता है। ध्यान दें कि ये संख्याएं एक प्रतिरूप का अनुसरण करती हैं। ये संख्याएं क्रमागत पूर्ण संख्याओं का योग करके प्राप्त की जाती हैं।